शॉर्ट बॉल पे ये शॉट कौन खेलता है यार? अगर मैं होता ना बस बॉल को देखता और शानदार।
खुद को एक्सपर्ट समझते हो तो खेलो Playerzpot पर लोएस्ट एंट्री फी में।
बिग बैश लीग में आज दो मुकाबले खेले जाएंगे। तो हम पहले बात करेंगे जो मुकाबला पहला होना है, यानी कि दस बज के पैंतीस मिनट पर जो मैच शुरू होगा उसके बारे में। तो ज़्यादा समय नहीं है, अब से थोड़ी देर के बाद में मुकाबला शुरू हो जाएगा। जल्दी से जाकर के फ्री पॉट कोड जो है वो यूज़ करके फ्री पॉट ज्वाइन कर लीजिए और आपके पास में बिना कुछ लगाए पैसे जीतने का, रुपए जीतने का, प्राइजेस जीतने का वहाँ पर मौका रहेगा। तो जाइए जल्दी से इस वीडियो को देखने के बाद में फ्री पॉट कोड यूज़ करके आप जो फ्री पॉट है उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। उसके अलावा बहुत सारी और भी लीग्स ज्वाइन कर सकते हैं वहाँ पर। तो जो पहला मुकाबला उसमें Perth Scorchers और Hobart hurricanes की टीम सामने सामने होंगी। बिग बैश लीग में अगर दोनों टीम्स का आप सफ़र उठा करके देखेंगे तो दोनों टीम्स आपको लगभग एक जैसी दिखाई देंगी, क्योंकि दोनों ही टीम्स ने ग्यारह ग्यारह मैचेस खेले और उसमें से छः छः मैचेस में जीत हासिल हुई है। और अगर पॉइंट्स की बात करें तो ये दोनों टीम के जो पॉइंट्स हैं उसमें सिर्फ एक पॉइंट का अंतर है, जिसने Perth Scorchers को सेकंड पोजीशन पर रखा हुआ है और Hobart Hurricanes को उसने सिक्स्थ पोजीशन पर रखा हुआ है। अब बात कर लेते हैं हम जो पिछला मुकाबला रहा था दोनों टीम्स का। पहले बात करेंगे हम Perth Scorchers वाले मैच की। Perth Scorchers का जो पिछला मुकाबला था वो हुआ था ब्रिस्बेन हीट से और इस मुकाबले में Perth Scorchers को जीत मिली थी। अब पहले बल्लेबाजी करते हुए उन्होंने बोर्ड पर लगाए थे एक सौ चौहत्तर रन। ज़बरदस्त बल्लेबाजी इनकी तरफ से हुई थी। अगर मैं आपको इंडिविजुअल स्कोर बताऊं, जो हाईलाइटिंग स्कोर रहे थे वो बताऊं, तो कॉलिन मुनरो ने ज़बरदस्त पारी खेली थी। यहाँ पर चौवन गेंदों में उन्होंने बयासी रन बनाए थे। वहीं उनका अच्छा साथ दिया था जॉश इंग्लिस ने और उसके बाद फिर एश्टन टर्नर ने। तो इन दोनों ने भी चौबीस चौबीस रन की पारी खेली थी, लेकिन मुनरो ने जो पारी खेली थी वो हाईलाइटिंग पारी रही थी, जिसके बदौलत इनका स्कोर एक सौ चौहत्तर रन तक पहुंचा। और जब इसके जवाब में ब्रिस्बेन हीट की टीम बल्लेबाजी करने के लिए आई तो इनकी तरफ से ज़बरदस्त गेंदबाजी हुई और उस गेंदबाजी के बल पर इन्होंने ब्रिस्बेन हीट की टीम को सिर्फ एक सौ पंद्रह रन पर ऑल आउट कर दिया। तो गेंदबाजी में कौन कौन से की परफॉर्मर्स थे उनके, जे रिचर्डसन उन्होंने दो विकेट लिए थे, उसके बाद जेसन बैरेंडॉफ और एंड्रयू टाई को भी दो दो विकेट मिले थे। वहीं दूसरी तरफ फवाद अहमद है, उनको तीन विकेट मिले थे। तो इस तरह से इनका पिछला मैच रहा था जिसमें इन्होंने जीत दर्ज करी थी। अब वहीं दूसरी तरफ इनका Hobart से मैच है। Hobart ने भी अपने पिछले मैच में जीत दर्ज करी थी और Sydney Thunder से उनका वो मैच था। अब Sydney Thunders ने इस मैच में पहले बैटिंग करते हुए बोर्ड पर एक सौ सतहत्तर रन लगाए थे। इनकी गेंदबाजी आप देखेंगे Perth Scorchers की, तो स्कॉट बॉलैंड है, उन्होंने ज़बरदस्त गेंदबाजी करी थी और उन्होंने चार ओवर में इकतालीस रन देकर के चार विकेट लिए थे। हालांकि और कोई भी जो इनके गेंदबाज थे वो नहीं चले थे, एलिस को एक विकेट मिला था, बाकी और सारे जो गेंदबाज थे वो विकेटलेस गए थे। लेकिन जो इनकी बल्लेबाजी थी उसमें अच्छे रन स्कोर किए और जो टारगेट था उसको आसानी से अचीव कर लिया। बल्लेबाजी में बैन मैकडर्मट, मैं जब भी इस, इन, इस टीम की बात करता हूँ तो बैन मैकडर्मट को हमेशा हाई रेट करता हूँ और इस मैच में भी वैसे ही हुआ। उन्होंने छप्पन गेंदों में छियानवे रन की ज़बरदस्त ताबड़तोड़ पारी जिसको बोलते हैं वो खेली थी। अपनी पारी में उन्होंने आठ चौके और पाँच सिक्सेस लगाए थे, तो ये इनकी तरफ से था। उसके बाद डेविड मलान ने बची कुची जो कसर थी वो पूरी कर दी। उन्होंने बयालीस रन की पारी खेली थी सिर्फ और सिर्फ अट्ठाईस गेंदों में।
तो इस तरीके से ये दोनों बल्लेबाज चले। हालांकि एक आध दो विकेट और गए थे, लेकिन जो पूरा काम था वो इन दोनों बल्लेबाजों ने कर दिया था और इस टीम को फिर आसानी से जीत मिल गई थी। अब कर लेते हैं हम दूसरे मैच की बात। ये मैच एक बज के पैंतालीस मिनट पर शुरू होगा। इस मैच के लिए आपके पास थोड़ा सा भी समय है, आप आराम से जाकर के इस मैच की अपनी टीम बना सकते हैं, लेकिन टीम ज़रूर बना लीजिएगा इस वीडियो को देखने के बाद Playerzpot पर। और अगर अभी तक आपने ऐप को डाउनलोड नहीं करा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और जा करके आप वहाँ से ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारे Prizes जीतने का आपके पास मौका है और अब से कुछ दिन BBL के दो दो मैचेस होंगे एक एक दिन में, तो आपके पास जीतने का डबल चांस है। तो बात कर लेते हैं हम इस मैच की। इस मैच में Sydney Thunders और Sydney Sixers आमने सामने होंगी। अब पॉइंट टेबल उठा करके देखेंगे आप तो उसमें दोनों टीम्स आपको मजबूत स्थिति में दिखाई देगी, लेकिन जो Sydney Sixers की टीम है वो ज़बरदस्त फॉर्म में चल रही है और वो पॉइंट्स टेबल में अभी आपको टॉप पर दिखेगी। ग्यारह मैचेस ही उन्होंने खेले, ग्यारह में से आठ मैचेस में उनको जीत मिली है। वहीं दूसरी तरफ Sydney Thunders की टीम है जिन्होंने ग्यारह मैचेस खेले हैं, लेकिन जीत सिर्फ उनको पाँच मैचेस में मिली है, तो माफ़ कीजिएगा छः मैचेस में मिली है। तो ये इस, इस तरह से इनका सफ़र है। वहीं पिछले मैच की अगर आप बात करेंगे तो पिछला मैच आप देखेंगे तो Sydney Sixers की टीम को उस मैच में जीत मिली थी। अब Sydney Sixers का ये जो मैच हुआ था Perth Scorchers के साथ में हुआ था। Perth ने पहले बल्लेबाजी करी थी इस मैच में, बोर्ड पर लगाए थे एक सौ तिरसठ रन। अब जिसके जवाब में बल्लेबाजी के लिए जब Sydney Sixers की टीम आई तो फिर जॉश फिलिप ज़बरदस्त बल्लेबाजी उनकी तरफ से देखने के लिए मिली। जेम्स विंस ने ज़बरदस्त बल्लेबाजी करी थी। जॉश फिलिप ने तिरासी रन की पारी खेली थी और जेम्स विंस ने जो पारी खेली थी वो थी छप्पन रन की। तो इन दोनों ने, इन दोनों की मदद से Sydney Sixers को इस मैच में जीत मिली। गेंदबाजी का अगर मैं आपको आ, कुछ इनके हाईलाइटिंग जो गेंदबाज थे उनकी बात करूं मैं, तो इनकी तरफ से ब्रेथवेट को दो विकेट मिले थे। ब्रेथवेट के बाद में जैक बॉल हैं और डैनियल क्रिस्टियन, इन दोनों को भी दो दो विकेट मिले थे। तो इस तरह से इनकी गेंदबाजी रही थी। हालांकि स्टीव ओकीफ को सिर्फ एक विकेट मिला था और बाकी दो गेंदबाज इनके विकेटलेस गए थे। तो ये इनके मैच की बात हो गई। इस मैच में इन्होंने जीत दर्ज करी थी। वहीं दूसरी तरफ बात कर लेते हैं Sydney Thunders की, तो Hobart Hurricanes के साथ में उनका मैच हुआ था और Sydney Thunders ने इस मैच को गंवाया था। अब Sydney Thunders ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ सतहत्तर रन लगाए थे बोर्ड पर Hobart Hurricanes के सामने। अब इनके जो बल्लेबाज रहे थे जिन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया था उसमें शामिल थे सिर्फ सैम बिलिंग्स, जिन्होंने पचास रन की पारी खेली थी चौंतीस गेंदों में। वहीं जो ओपनिंग पर आए थे इनकी तरफ से ओपनर्स जो थे इनके ख्वाजा और हेल्स, तो दोनों ने तेज़ शुरुआत दी थी टीम को। हालांकि ख्वाजा ने ज़्यादा साथ दिया था वो एलेक्स हेल्स का दिया था, हेल्स ने तेज़ शुरुआत दी थी, उसकी वजह से इनको जो एक बेस मिला था। हालांकि बोर्ड पर इन्होंने एक सौ सतहत्तर रन लगाए थे, लेकिन उसको आसानी से चेस कर लिया था Hobart Hurricanes की टीम ने। इनकी गेंदबाजी मैं बताऊं आपको तो इनकी गेंदबाजी में सिर्फ जो तनवीर सांघा है उनको दो विकेट मिले थे और उसके बाद फिर मैक एंड्रयू हैं और एडम माइन ने उनको सिर्फ एक एक विकेट मिला था। तो इस तरीके से इनकी गेंदबाजी रही थी। तो अब मैंने आपको बता दिया है कौन-कौन से इनके प्लेयर्स थे दोनों टीम्स के, जो चारों मैच चारों टीम्स खेल रही हैं, दो दो जो मैचेस हैं उनके प्लेयर्स कौन कौन से चले थे, किस तरह से उनका प्रदर्शन रहा था, फॉर्म कैसी थी, उसके बेसिस पर आप जा कर के अपने प्लेयर्स पिक कर सकते हैं। आज चार प्लेयर्स मैं पिक नहीं करूंगा क्योंकि आज थोड़ा सा मुझे कन्फ्यूजन है। आप आज मुझे बताइएगा, हर बार मैं आपको बताता हूं कि कौन से वाइस कैप्टन कैप्टन चुन सकते हैं चार प्लेयर्स। आप मुझे बताइएगा आज अपने कि दो कैप्टन वाइस कैप्टन आपके कौन से हैं, दोनों टीम्स के बताइएगा। तो मेरा इंस्टा हैंडल याग्निक डॉट शशांक आपको स्क्रीन पर अभी दिख रहा है। जल्दी से अपनी टीम बना करके मुझे अपनी टीम का स्क्रीनशॉट भेज दीजिए और फिर हम वहाँ पर डिस्कशन करेंगे मेरे इंस्टा हैंडल पर कि आपकी टीम में आप क्या क्या चेंजेस कर सकते हैं या आपकी टीम किस तरह से आज जीतने के कंटेंशन में आ सकती है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। Playerzpot को ज़रूर डाउनलोड करिए। पहले मैच का फ्री पॉट कोड दिया हुआ है स्क्रीन पर, आप देख पा रहे होंगे उसको, वो उससे यूज़ करके आप फ्री पॉट जो है उसको ज्वाइन कर लीजिए और फिर आप वहाँ पर बिना कुछ लगाए प्राइजेस जीत सकते हैं।
स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।